तो आज का टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है? सबसे पहले हम लोग का टॉपिक है कि स्टडी फ्लो क्या होता है। स्टडी फ्लो क्या होता है? अगर किसी भी मान लो पाइप के अंदर से पानी बह रहा है, उस पाइप के हम लोग ने किसी भी पॉइंट को ले लिया, अब उस पॉइंट पे जो भी पानी का आ, मतलब कि जो प्रॉपर्टीज़ होती है, जैसे कि वेग, दाब, घनत्व, ठीक है, तापमान, पृष्ठ तनाव, वो समय के साथ ना बदले, ठीक है। यानी कि समय के साथ अगर इन प्रॉपर्टीज़ जो कि वेग, दाब, घनत्व और भी जितनी प्रॉपर्टीज़ है उसमें कोई परिवर्तन ना हो तो ये स्टडी फ्लो कहलाती है। स्टडी फ्लो को हम लोग ये भी कह सकते हैं कि ये टाइम पे निर्भर नहीं करती है, यानी कि टाइम चाहे जितना बीत जाए उस पर निर्भर नहीं कर रही है, प्रॉपर्टी तो वही सेम रहनी है, ठीक है, प्रॉपर्टीज़ में कोई चेंज नहीं आएगी। तो ये हम लोग का स्टडी फ्लो, ठीक है। इसका उल्टा अनस्टडी, ठीक है। तो अनस्टडी में क्या होगा, जिसमें टाइम के साथ परिवर्तन हो जाए वो होती है अनस्टडी फ्लो, ठीक। तो स्टडी फ्लो हो गया और अनस्टडी फ्लो हो गया, क्या होता है, ऐसे हम लोग सिंपल डेफिनेशन भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग आते हैं लेमिनार फ्लो क्या होता है, ठीक है। लेमिनार फ्लो क्या होता है कि मान लो अगर जैसे मैंने फ़ोटो जो भेजा हो उसको ओपन कर लो, ठीक, उसमें एक दिख रहा होगा लेमिनार फ्लो और एक दिख रहा होगा टर्बुलेंट फ्लो। लो तो पहले हम लोग लेमिनार की बात कर लेते हैं। तो अगर मान लो कि ये पाइप एक है जिसके अंदर से मतलब पानी फ्लो कर रहा है, पानी बह रहा है, जिसमें कई परतें हैं, ठीक है, हम लोग को दिखाई पड़ रही है, तो हर परते में जो भी मतलब पार्टिकल है वो उसी लेयर के अंदर जाए, बल्कि उस लेयर से दूसरे लेयर में ना जाए। यानी कि जिस लेयर का पार्टिकल है वो उसी लेयर में रहे, उस लेयर के पार्टिकल दूसरे लेयर के अंदर ना जाए। ऐसे फ्लो को हम लोग क्या बोलते हैं, लेमिनार फ्लो। जबकि दोनों लेयर आपस में सटी हुई है, साथ में जा रही है, लेकिन ऊपर वाला पार्टिकल ना नीचे आ रहा है ना नीचे वाला पार्टिकल ऊपर जा रहा है। यानी कि जो पार्टिकल जिस लेयर का है, जिस परत का है, यानी कि पानी की जिस परत का कह लो, उसी लेयर में ही रहेगा, वो ना ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा। ये होगा लेमिनार फ्लो। अब टर्बुलेंट फ्लो क्या होती है, तो हम लोग अगली फिगर में देख रहे हैं कि पानी मतलब एक लेयर में नहीं बल्कि ऐसे ऊपर नीचे आए बाए ऐसे ऐसे जा रहा है। तो यानी कि जब अगर फ्लूइड का जो पार्टिकल होते हैं वो जिगजैग मोशन करे ऊपर नीचे इधर उधर, ठीक है, और पार्टिकल पूरा मिक्स रहे एक दूसरे में, पूरा मिलते हुए जाए, यानी कि कोई लेयर नहीं, सब आपस में एक दूसरे से मिले हुए हैं, ठीक है। तो ऐसे फ्लो को हम लोग क्या बोलते हैं, टर्बुलेंट फ्लो, ठीक है। इसकी जो मीनिंग होती है हिंदी में वो आप लोग मीनिंग हिंदी में चेक कर लीजिएगा, आराम से मिल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर ना मिले तो बता देना, मैं भेज दूंगा, ठीक है। अब हम लोग आते हैं यूनिफॉर्म फ्लो क्या होता है।
यूनिफॉर्म फ्लो क्या होता है और नॉन यूनिफॉर्म फ्लो क्या होता है। तो ये भी समझ लो, बस खाली अगर कोई इसको समझने के लिए जब इसकी परिभाषा एक बार देखते हैं, जब किसी मतलब कोई वेग से अगर पानी बह रहा है तो जो वेग वेग का क्योंकि हम लोग जानते हैं कि वेग क्या होती है, वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है, वेक्टर को क्या बोलते हैं, सदिश राशि ना। तो अगर सदिश राशि होती है तो उसमें क्या होता है, परिमाण और दिशा होती है। तो यानी कि परिमाण और दिशा अगर ना बदली हो किसी भी बिंदु पर, यानी कि हम लोग पाइप में गए, उसका जो वेग, जिस वेग से बह रहा है उसका अगर हम लोग परिमाण और दिशा यानी कि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन अगर चेक करें तो हर पॉइंट पे सेम होना चाहिए। अगर हर पॉइंट पे सेम है, ठीक है, तो ये क्या हो गया तुम्हारा यूनिफॉर्म फ्लो, यानी कि वेग और वेग मतलब पानी अगर किसी वेग से बह रहा हो तो उसका परिमाण और दिशा में कोई परिवर्तन ना हो किसी भी बिंदु पे अगर हम लोग चेक करें तो इसे कहते हैं यूनिफॉर्म फ्लो। अब नॉन यूनिफॉर्म फ्लो क्या होता है, तो हम लोग ये भी कह सकते हैं इसका ठीक उल्टा कर लो कि यहाँ अगर वेलोसिटी से बह रहा हो, ठीक है, और अलग अलग बिंदु पे अगर हम लोग चेक करें तो उसका परिमाण और दिशा अलग अलग मिल रहा है, तो ऐसे फ्लो को हम लोग क्या बोलेंगे, नॉन यूनिफॉर्म फ्लो। ऐसे बहाव को हम बोलेंगे नॉन यूनिफॉर्म फ्लो, ठीक है। अब हम लोग आगे चलते हैं, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कंप्रेसिबल फ्लो क्या होता है और इनकम्प्रेसिबल फ्लो क्या होता है, ठीक। तो पहले कंप्रेसिबल देख लेते हैं। कंप्रेसिबल फ्लो वो होता है जैसे कंप्रेस, नाम ही से पता चल रहा है कंप्रेस होने वाला है। तो हम लोग जानते हैं कंप्रेस, अगर पानी को हम लोग देखें तो पानी को कंप्रेस होना मुश्किल है, थोड़ा काफ़ी मुश्किल लगता है पानी को, हाँ कोई ऐसे दबा पाए, ठीक है। और अगर हम लोग उसी की जगह उसको लेके देखें गैस को, तो गैस दब जाती है, हम लोग जानते हैं, ठीक है। अगर पानी वाला जो बता रहा हूँ दबाना मुश्किल है, अगर मन कहे चेक करने का तो एक खाली सुई लेना, उसमें पूरा पानी भर लेना, उसके बाद जो बाहर का सिरा है उस पर अपनी उंगली लगा लेना, उसके बाद दबा के देखना, अगर दब जाए तब बताना कि हाँ कंप्रेस हो सकता है, ठीक है। और खाली बस खाली एयर को ऐसे खाली खींचना ऐसे, फिर उंगली लगा के दबाना, फिर तुम्हें दिखेगा कि हाँ एयर कंप्रेस हो जा रही है और वाटर कंप्रेसिबल बहुत मुश्किल है कंप्रेस करना, बहुत ही ज़्यादा, हम लोग कर ही नहीं सकते इतना जान लो, लेकिन गैस को हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर मान लो, ठीक है, कोई भी पाइप के उसमें फ्लो कर रही है क्या, किसी आयतन से मान लो कोई पानी बह रहा है, ठीक है, आयतन मान लो वी आयतन से बह रहा है, ठीक। तो अगर हम लोग उसको देखते हैं कि पॉइंट के बाद यानी कि अलग अलग बिंदु पे धीरे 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 उसका जो वो होता है, क्या होता है, पानी जो है वो गैस या पानी के लो कंप्रेस होना चालू हो जाती है। इससे लगता है कि हम लोग पानी के अंदर फ्लो कर रहे हैं, वो धीरे धीरे कंप्रेस होता चला जा रहा है, ठीक है। तो जितना वो कंप्रेस होता चला जा रहा है तो ऐसे ही यानी कि फ्लो को हम लोग को क्या बोलते हैं, कंप्रेसिबल फ्लो। मतलब कि अलग अलग बिंदु पे अगर हम लोग चेक करें तो हम लोग को पानी थोड़ा दबा हुआ कंप्रेस मिलेगा, उसका आयतन थोड़ा कम होता जाएगा और उसका घनत्व, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हाँ अगर हम लोग आयतन कम करते हैं तो घनत्व बढ़ता जाता है उसका, ठीक है, क्योंकि उसके एकड़ पास पास आने लगते हैं, ठीक। अब इनकम्प्रेसिबल फ्लो क्या होता है, ठीक वही कहूँगा इसका उल्टा कि हाँ कम मतलब कि अगर फ्लो कर रहा है लेकिन उसके वॉल्यूम यानी कि आयतन में कोई परिवर्तन ना हो, यानी कि उसका ना घनत्व बदली हो, ना आयतन बदली हो, ना वो कंप्रेस हो, ठीक है। कंप्रेस होने का दो ही कारण है, या तो आयतन कम होगा या तो घनत्व, और दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़े ही है। फॉर्मूला क्या है, घनत्व इज इक्वल टू क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक। तो ये हो गया कंप्रेसिबल फ्लो और इनकम्प्रेसिबल फ्लो। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि ये रोटेशनल फ्लो क्या होता है और इरोटेशनल फ्लो क्या होता है, ठीक है। अब समझो कि कोई पानी बह रहा हो किसी पाइप से, ठीक है, तो अगर वो अपने अक्ष के चक्कर बार बार घूमते हुए जाए तो उसे कहते हैं रोटेशनल फ्लो। मतलब कि अगर जब वो बह रहा हो तो वो अपने ही अक्ष पे रोटेट करता हुआ आगे बढ़ रहा हो, तो ऐसे फ्लो को हम लोग बोलते हैं रोटेशनल फ्लो। जबकि रोटेशनल फ्लो में क्या होता है कि वो गोल गोल रोटेट ना करके सीधे सीधे चले जाए, ठीक, तो ये होता है इरोटेशनल फ्लो। अब हम लोग बात कर लेते हैं रेट ऑफ फ्लो और या डिस्चार्ज के बारे में क्या होता है, ठीक है। तो डिस्चार्ज नाम से हम लोग को पता चल रहा है निकलना, ठीक, कितना, यानी कि हम लोग अगर यहाँ पे फ्लूइड में देख रहे हैं तो हम लोग को बस ये देखना है डिस्चार्ज में कि कितना आयतन निकला और कितने समय में निकला, यानी कि जो भी आयतन फ्लूइड का बह के बाहर निकला पाइप से किसी भी समय पर, ठीक है, अपने क्रॉस सेक्शन से यानी कि अपने इकाई के क्षेत्रफल से, ठीक, उसी को हम लोग कहते हैं डिस्चार्ज। डिस्चार्ज क्या होता है, किसी टाइम टी पे निकला आयतन, द्रव्यमान का जो आयतन किसी भी समय टी पर अगर निकले या टाइम पर किसी भी समय पर निकले, किसी भी क्षण निकले, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्चार्ज। इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसको क्यू से डिनोट किया जाता है और फॉर्मूला होता है वॉल्यूम बटे टाइम, मीन आयतन बटे समय, ठीक है। तो ये एकदम सिंपल है, बस किसी भी समय पे निकला हुआ आयतन हम लोग ये कह सकते हैं। यानी कि एक सेकंड में कितना पानी, अगर हम लोग को एक सेकंड में टाइम देखना है डिस्चार्ज कितना हुआ, तो हम लोग को उतना ही आयतन देख लेना है कि पानी का, हाँ एक सेकंड में इतना आयतन है, यानी कि इतना डिस्चार्ज हुआ है पानी पाइप से, ठीक। अब हम लोग देखते हैं इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी, ठीक है, या कॉन्टिन्यूटी इक्वेशन ऑफ फ्लो को, ठीक। तो ये जो होता है कॉन्टिन्यूटी ऑफ इक्वेशन, वो निर्भर पता है किस पे करता है, कंजर्वेशन ऑफ़ मास के प्रिंसिपल पर। कंजर्वेशन ऑफ़ मास क्या कहता है? हम लोग जानते हैं कि मास कभी चेंज नहीं होता है किसी भी चीज़ का, चाहे हम लोग यहाँ अर्थ पे हो, चाहे मून पे चले जाए, चाहे जहाँ पे चले जाए दुनिया में, ठीक? तो मास क्या है? वही रहने वाला हम लोग का जो द्रव्यमान है वही रहता है, ठीक? तो यही प्रिंसिपल पे ये निर्भर रहता है। अब इसमें होता क्या है, ठीक है? तो इसमें जो हम लोग लिक्विड यूज़ कर रहे हैं वो आइडियल लिक्विड होता है। अब ये आइडियल लिक्विड क्या होता है, मैंने पहले एकदम शुरुआत में बताया था कि जिसमें ना ही कोई विस्कोसिटी हो और ना ही इनकम्प्रे और इनकम्प्रेसिबल हो, यानी कि कंप्रेस भी ना हो और उसमें कोई विस्कोसिटी यानी कि जो फ्लूइड के अंदर फ्रिक्शन को जो दूसरा फ्रिक्शन जो होता है वो फ्लूइड में क्या नाम बोलते हैं हम लोग उसको, विस्कोसिटी, यानी कि ना कोई उसमें विस्कोसिटी हो और ना वो इन कंप्रेसिबल हो, यानी कि इनकम्प्रेसिबल हो और नॉन विस्कोस हो, ठीक। तो ये लिक्विड की हम लोग बात कर रहे हैं। अब मैंने जो फ़ोटो भेजा हो उसको देखोगे तो एक फिगर दिखी छोटी सी, जिसमें एक का मतलब ए पॉइंट का जो एरिया है वो बड़ा है और बी पॉइंट का जो क्षेत्रफल है वो छोटा है, ठीक। वी वन वेग एक क्षेत्रफल से जा रही है और we to वेग से पानी जो है बाहर निकल रहा है, ठीक है। अब हम लोग ये सब बात हो गई और ये एक ट्यूब हो गई, ठीक। अब हम लोग इसमें देखते हैं कि जो फ्लूइड अंदर से बह रहा है उसका डेंसिटी क्या है, रो है, ठीक है। और अब हम लोग देखते हैं आगे, क्योंकि ये सब हम लोग अब पता चल गया है, तो हम लोग सीधे अब आते हैं आगे की तरफ, ठीक। आगे क्या कहते हैं कि अगर मान लो कोई भी द्रव का जो आयतन है एक सेकंड में, यानी कि प्रति सेकंड या कह लो, ठीक है, प्रति सेकंड जो आयतन लिक्विड का यानी कि फ्लूइड का, ठीक है, द्रव का पाइप के अंदर ए पॉइंट में जा रहा है, तो वो कितना हो गया आयतन, ए वन वी वन, यानी कि ए जो हो गया एरिया और वेलोसिटी के प्रोडक्ट को हम लोग क्या कह सकते हैं कि जो भी आयतन आयतन प्रति सेकंड का फॉर्मूला सीधे सीधे ये कह लो कि क्षेत्रफल गुणे गुणे वेलोसिटी, यानी कि क्षेत्रफल गुणे वेग, ठीक है। ये हो गया फॉर्मूला तुम्हारा आयतन का। फिर से आयतन बराबर होता है क्षेत्रफल गुणे वेग, ठीक। यहाँ पे फ्लूइड की हम लोग बात करें तो यहाँ पे ये फॉर्मूला है, इसलिए इसमें कंफ्यूज मत होना, बस खाली इतना समझ लो हाँ ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब आगे हम लोग देखते हैं कि अब हम लोग देखते हैं कि mass of fluid entering per second, ठीक। हम लोग ने वॉल्यूम की बात कर ली, अगर वॉल्यूम की जगह पे हम लोग मास को रखना है, ठीक, तो हम लोग जानते हैं वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या होता है, वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या होता है, आ, मास बटे द्रव्यमान, ठीक है। तो बस वहाँ पे जो वर्ड मास यूज़ किया गया है देखोगे सेकेंड लाइन में, जो फॉर्मूला जहाँ से स्टार्ट हुआ है, ठीक है, सेकेंड लाइन में क्या लिखा है, मास, और आगे तुम देखोगे कि जो वो है घनत्व वाला घनत्व यानी कि डेंसिटी यानी कि रो आगे मल्टीप्लाई हो गया, ठीक तो वैसे आ गया। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बस खाली वही फार्मूले को बस खाली रखा जा रहा है, ठीक है। तो ये हम लोग ने मास निकाल लिया लिक्विड का जो इंटर कर रहा है प्रति सेकेंड एक आठ के क्षेत्रफल पर, वो हो गया ये वाला A one V one rho. अब हम लोग बात करते हैं कि बी पे जो निकल रहा है बी से मास, ठीक, प्रति सेकेंड तो वो क्या हो जाएगा ए टू वी टू और रो। क्योंकि हम लोग जानते हैं कंजर्वेशन ऑफ मास में हम लोग ने पढ़ा है कि मास ना ही मतलब चेंज नहीं होता है तो हम लोग ने मास एंटर जो कर रहा है बराबर मास जो निकल रहा है उसको आपस में बराबर रख लिया, ठीक है। तो हम लोग को क्या फार्मूला मिल गया, A one V one rho is equal to A two V two rho, ठीक है। अब हम लोग ने रो से रो को कैंसिल कर दिया, फिर क्या बचा A one V one is equal to A two V two, जिससे हम लोग को मिल गया ए और V is equal to constant, यानी कि एरिया और वेलोसिटी कांस्टेंट है। और इसी इक्वेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी, ठीक है। अब हम लोग आगे देख लेते हैं बर्नौली थियरम को, ठीक है। तो मैं पहले ही बता दूं कि ये जो डेरिवेशन टाइप का है उसको हम लोग को समझना पड़ेगा, बिना हम लोग खुद के समझे ऐसे नहीं समझ में आने वाला है, ठीक है। तो उसको समझने की कोशिश करना, अगर नहीं आएगा तब मुझसे कॉल करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो इसमें सोचना मत, अगर ना समझ में आए तो बिल्कुल पूछ लेना। अब मैं एक फ़ोटो भेज रहा हूँ, उसके बाद उस फ़ोटो को देखना, उसके बाद हम लोग डेरिवेशन को समझते हैं, ठीक है। अब हम लोग फर्स्ट लाइन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो पहले लाइन में हम लोग देखते हैं कि क्या लिखा है कि A one V one rho is equal to A two V two rho is equal to M, ठीक। तो हम लोग ने इसको समझते हैं, पहले अगर हमें फ़ोटो एक जो भेजा था इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी वाली, वहाँ पे जब खोलोगे तो तुम्हें एक फार्मूला मिलेगा A one V one is equal rho is equal to A two V two rho, ठीक है। तो मैंने वहाँ पे क्या बोला था, क्योंकि मास मास दोनों का बराबर है तभी मैंने इन दोनों को बराबर रखा था। तो वही चीज़ आपकी जो यहाँ पे लाइन आपकी रखा गया बर्नौली वाले में, वहाँ पे बराबर एम वही चीज़ लिख दिया गया बराबर एम करके, ठीक है। अब हम लोग ने यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे रो को रो से कैंसिल नहीं किया गया, बल्कि क्या कर दिए, जो रो को था उसको कॉमन करके वो मतलब रो को नीचे कर दिए, यानी कि A one V one is equal to A two V two is equal to M upon rho, ठीक। क्योंकि हम लोग फार्मूला भी जानते हैं क्या, कि जो डेंसिटी होती है यानी कि घनत्व इज इक्वल टू क्या होता है, मास बटे वॉल्यूम, ठीक, मास द्रव्यमान बटे आयतन होता है, घनत्व बराबर ना। तो बस वही हम लोग ने किया गया है। तो उल्टा अगर हम लोग कर दे, घनत्व को उधर कर देंगे और जो आयतन है उसको नीचे कर देंगे, ठीक। तो यानी कि आयतन बराबर क्या हो गया, घनत्व द्रव्यमान बटे घनत्व, ठीक है। तो अब वही चीज़ को हम लोग ने एम बाई जो रो लिखा है उसी को वी लिख दिए, यानी कि आयतन लिख दिए। यहाँ से हम लोग को एक ये मिल गया, ठीक है। अब हम लोग अगले पॉइंट पे आते हैं, अब हम लोग वर्क डन की बात करते हैं, ठीक है। तो वर्क डन की अगर हम लोग बात करें तो वर्क डन में हम लोग देखते हैं कि पहले पॉइंट ए की वर्क डन की बात करते हैं तो वर्क डन बराबर हम लोग क्या जानते हैं? कार्य बराबर क्या होता है? बल गुणे विस्थापन, ठीक है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक। तो यहाँ पे बल क्या हो जाएगा? बल बराबर भी हम लोग एक और चीज़ जानते हैं, बल को भी अगर अंदर जाए तो हम लोग क्या जानते हैं, दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल होता है, है ना, दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल होता है। तो बल बराबर क्या हो गया? दाब गुणे क्षेत्रफल, ठीक। तो वही चीज़ हम लोग ने लिखी है यहाँ पे पी वन ए वन, यानी कि क्योंकि हम लोग ए पे है अभी तो हम लोग ए वन की बात कर रहे हैं और पी वन की बात कर रहे हैं, ठीक। तो pressure P one into A one और जो विस्थापन, ठीक है, विस्थापन के जगह पे हम लोग ने क्या कर दिया है वी वन, ठीक है। अब ये जो ए वन और वी वन है, इन दोनों का मल्टीपल अगर हम लोग देखें ए वन और वी वन को, तो हम लोग ने क्या बराबर किया था, ऊपर वाली लाइन में देखेंगे A one V one is equal to A two V two is equal to V, तो वहाँ पे हम लोग ने वी रख दिया बस। इसी तरह दूसरी वाली लाइन में देखेंगे बी पे जो वर्क डन है वो हम लोग को क्या मिल रहा है, पी टू वी, है ना, तो वही चीज़ है, सेम चीज़। अब हम लोग और आगे चलते हैं तो कुल वर्क डन, अगर कुल कार्य देखें हम लोग कितना हुआ प्रति सेकंड, यहाँ पे टोटल हम लोग बात जो कर रहे हैं वो प्रति सेकंड ही की कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ जब प्रति सेकंड की हम लोग ने बात किया तो यहाँ पे क्या हो गया फार्मूला, ए और बी में जाने पे जो पूरा कार्य हुआ वो P one V minus P two V हो गया, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हम लोग आगे वाले चलते हैं, आगे हम लोग क्या देखेंगे कि जो क्या होता है पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा बराबर हम लोग जानते हैं एम जी एच होता है, ठीक। अब यहाँ पे हम लोग फोटो में देखेंगे तो हम लोग ने यहाँ पे माना है जो एच टू हाइट है वो ज़्यादा है और एच वन जो है कम है, ठीक है। तो फिर जो स्थितिज ऊर्जा हो गई नेट, यानी टोटल स्थितिज ऊर्जा हम लोग देखेंगे तो क्या हो जाएगा एम जी, क्योंकि एम मास कॉमन है दोनों में, ग्रेविटी जी भी कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ पे एच ही खाली चेंज है, तो एच टू अगर ज़्यादा है तो हम लोगों ने क्या लिखा M G H two minus M G H one, ठीक। ये वाली लाइन सब लोग देख ली होगी। अब हम लोग आगे चलते हैं कि गतिज ऊर्जा के बारे में, ठीक है, क्योंकि हम लोग जानते हैं गतिज ऊर्जा जो है वो बढ़ रही है, यानी कि वेग जो है वी वन में कम था, वी टू पे वेग ज़्यादा है, ठीक। तो अब वेग अगर वी टू पे ज़्यादा है तो हम लोग ने क्या फॉर्मूला जानते हैं गतिज ऊर्जा का, one by two M V square, ठीक, half M V square mass गुणे वेग का स्क्वायर, ठीक। तो यहीं पे वही वाला फार्मूला हम लोग लगा दिए। तो यहाँ पे टोटल जो का वो आ गया क्या, जितना काइनेटिक एनर्जी वाला प्रति सेकंड, फिर वही प्रति सेकंड की हम लोग बात कर रहे हैं हर जगह, ठीक है। टोटल ये प्रोसेस जो है स्टार्टिंग से कंटिन्यूटी इक्वेशन से लेके अभी तक जितना हम लोग पढ़े सब प्रति सेकंड की बात कर रहे हैं, ठीक है।
अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे फॉर्मूला क्या बना, half M V square minus half M V one का स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। अब हम लोग टोटल जो कार्य किया गया है प्रेशर एनर्जी पर बराबर किसके होगा, टोटल पोटेंशियल एनर्जी प्रति सेकेंड, टोटल जो भी काइनेटिक एनर्जी होगा प्रति सेकेंड, यानी कि जो भी वृद्धि हुई है मतलब कि काइनेटिक एनर्जी में और पोटेंशियल एनर्जी में, गतिज ऊर्जा में और स्थितिज ऊर्जा में जो वृद्धि हुई है, वृद्धि किसकी वजह से हुई है, कार्य करने की वजह से। और कार्य कितना हम लोग ने किया, P one V minus P two V, ठीक है, बराबर कितना कार्य करने से कितना बढ़ा स्थितिज ऊर्जा, तो M G two H two minus M G H one, फिर प्लस कितना बढ़ा गतिज ऊर्जा, half M V square minus M V two का square minus half M V one का स्क्वायर। फिर इसी को इधर उधर करके मतलब सॉल्व कर लेंगे तो हम लोग को डायरेक्ट एक लास्ट में इक्वेशन मिलेगी P plus rho g H plus half rho V square बराबर कांस्टेंट। तो यही होता है हम लोग का क्या, बर्नौली थ्योरम, या इसको हम लोग रो एम रो जी से अगर हम लोग भाग कर दें, ठीक है, तो हम लोग को मिलेगा क्या, P upon rho g plus V two square upon two g plus H बराबर कांस्टेंट। तो इसी को बर्नौली इक्वेशन कहते हैं। अगर हम लोग का आएगा तो हम लोग को बस खाली कुछ बात बोलनी है और उसके बाद ये डेरिवेशन को जो जो हम लोग पॉइंट कह रहे हैं, जो जो मतलब किए हैं उसको लिख के सॉल्व करके पूरा इसे मतलब डेरिवेशन करके हम लोग को दिखाना रहेगा बस, ठीक है। तो हो सकता है, उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा, बाकी अपने से समझने की कोशिश करना तभी अच्छे से आएगा, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं टोटल हेड क्या होता है। तो टोटल हेड भी कुछ नहीं, बस खाली यही फॉर्मूला जो बर्नौली वाला हम लोग ने लास्ट में निकाला लाइन, बस वही ध्यान में रखना और खाली लिख देना कि सम होता है, यानी कि प्लस, यानी कि सम को प्लस कहते हैं। सम होता है किसके किसके, काइनेटिक यानी कि स्थितिज शीर्ष के, और क्या प्रेशर यानी कि दाब शीर्ष के, और स्टैटिक यानी कि स्थितिज शीर्ष के, ठीक। तो यही तीनों शीर्ष जो स्टैटिक हेड, काइनेटिक हेड और प्रेशर हेड के सम को ही हम लोग कहते हैं टोटल हेड, ठीक है। तो यहाँ स्टैटिक हेड की बात कर रहे हैं, काइनेटिक हेड और उसके बाद प्रेशर हेड, ठीक है। तो यही के सम को हम लोग क्या बोलते हैं, टोटल हेड। अब ये जो स्टैटिक हेड क्या होता है, जो हम लोग ने लास्ट में देखेंगे तो एच एक लिख के आया है, केवल सिंगल एच, ठीक। ये हो गया तुम्हारा स्टैटिक, स्टैटिक हेड। अब काइनेटिक यानी कि गतिज शीर्ष की, शीर्ष की बात करें तो V square upon two g जो लिख के आया वो हो गया तुम्हारा गतिज शीर्ष। और अगर दाब शीर्ष की बात करें तो पी अपॉन रो जी जो निकले है, पी अपॉन रो जी वाला, वो हो गया तुम्हारा दाब शीर्ष। बस इसी के सम को हम लोग कहते हैं टोटल हेड, ठीक।
अभी यहाँ पे एक और पॉइंट था जो कि अभी हम लोग ने नहीं देखा था, वो है potential energy of fluid flow, ठीक है। तो फ्लूइड की जो पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, यानी कि स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा की हम लोग अगर मैं सिंपल भाषा में कहूँ तो एक एग्जांपल हम लोग समझते हैं कि अगर मान लो एक बॉल है, वो ज़मीन पर रखी है, तो उसके अंदर फिर उसको हम लोग ने उठाया, उसको उठाया, जैसे हम लोग ने उसको ऊपर उठाया, ठीक है, तो उसके जो ऊपर जितना हम लोग ऊपर उठाते हैं तो यानी कि उसके अंदर गतिज ऊर्जा आई, यानी कि गतिज ऊर्जा की वजह से हम लोग गतिज ऊर्जा उसको दिए, वो ऊपर हुआ। फिर उसके बाद हम लोग खींच के ऊपर फेंको, ठीक है, जब ऊपर जो जाते हैं तो गतिज ऊर्जा उसकी बढ़ती जाती है, मतलब गतिज ऊर्जा जो उसकी वो जितनी भी गतिज ऊर्जा होती है वो ऊपर की तरफ उसी को ऊपर करने का काम करती है। फिर एक ये स्थिति आती है कि वो रुक जाती है, तो जो स्थिति आती है वो रुक जाती है, यानी कि धीरे धीरे उसके हम लोग देखते हैं ऊपर जाते जाते उसकी जो गतिज है यानी कि जो वेग है वो धीरे धीरे कम होता जाता है। जब कम होता है तो एक ऊपर जाके एकदम रुक जाता है वो, तो जब वहाँ पे वो रुक जाता है तो वही उसकी उस समय उसके अंदर क्या आ जाती है, पूरी की पूरी जो स्थिति गतिज ऊर्जा थी वो चेंज हो जाती है उसके स्थितिज ऊर्जा में, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी में। तो अब उसके अंदर जो पोटेंशियल एनर्जी आ गई, अब वो क्या काम करेगी उसको, तो वही पोटेंशियल एनर्जी उसको फिर नीचे स्पीड में गिराने का काम करती है, ठीक है। तो एनर्जी हम लोग ने ऊपर किया, उसके बाद वापस नीचे गिराने का काम कर रही है। अब इसको यहाँ पे समझते कि पोटेंशियल एनर्जी क्या है। मान लो कोई टंकी है, ठीक है, उसको अगर हम लोग ज़मीन पे रखें तो उसके अंदर कोई स्थिति जो ऊर्जा नहीं होगी, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम लोग उसी को यानी कि उसको अगर हम लोग ज़मीन पे रखे हैं, ठीक है, और उसके बाद अगर हम लोग सोचे कि पानी मतलब छत तक पहुँचाए, तब वो पानी नहीं चढ़ेगा ऊपर तक। क्यों? क्योंकि वो ज़मीन पर रखे, अगर हम लोग डायरेक्ट ऊपर छत पे पहुँचाने की कोशिश करें तो वो नहीं होता उसमें, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर कोई स्थितिज ऊर्जा नहीं ना। अब मान लो हम लोग ने उसको टंकी को जितना ऊपर उठाते जाते हैं, हम लोग देखते हैं कि पानी यहाँ उतनी स्पीड में नीचे आता है और उसके बाद ऊपर भी उतना ऊंचाई तक चढ़ता भी है वापस, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम लोग स्थितिज ऊर्जा की बात कर रहे हैं, कुल मिला के जिस जितनी हाइट हम लोग ऊंचाई बढ़ाते जाते हैं, कुल मिला के मेरा कहने का मतलब है कि ऊंचाई बढ़ाते जाओ स्थितिज ऊर्जा बढ़ते जाती है। और स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? ये ऊर्जा होती है किसी भी वस्तु में जब वो रुकी रहे, ठीक है। इसमें मैंने एक पॉइंट गलत बोल दिया कि ऊपर जो स्थिति यानी कि गतिज ऊर्जा जब हम लोग फेंकते बॉल को ऊपर जाते जाते जितने ऊपर जाती है ना, उसकी जो गतिज ऊर्जा होती है वो उसकी कम होती जाती है और गतिज ऊर्जा पूरी पूरी परिवर्तन होना चालू कर देती है स्थितिज ऊर्जा में। जब वो स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन हो जाती है पूरी तरह से, फिर उसके बाद वही स्थितिज ऊर्जा उसको उतनी स्पीड से यानी कि और स्पीड से नीचे गिराने का काम करती है। इसी तरह एक और जो मैंने पानी बोला था, अगर टंकी नीचे रखी रहे तो स्थितिज ऊर्जा में बता दूँ कि सभी चीज़ में होती है। अगर हम लोग भी रुके तो हमारे अंदर भी स्थितिज ऊर्जा है, इसी वजह से हम लोग रुके हैं।
ठीक है। तो अगर हम लोग रुके, फिर उसके बाद हम लोग के अंदर कितनी स्थितिज ऊर्जा है, मान लो अगर कोई चीज़ को हम लोग को ऊपर से नीचे करना है तो हमारा देखेंगे कि उसका मतलब कितनी तेज़ी से नीचे आएगा, तो उसको देखने के लिए हम लोग जितने ऊपर ऊंचाई पे जाते हैं उतनी तेज़ी से हम लोग नीचे आते हैं, ठीक है। तो यानी कि जो ऊपर तो हम लोग जितने ऊपर जाते हैं हम लोग की स्थितिज ऊर्जा बढ़ते जाती है, जिस वजह से वही स्थितिज ऊर्जा हम लोग को जो स्पीड में नीचे आते हुए दिखती है कि हाँ इतनी तेज़ी से क्यों आ रही है नीचे, तो वह स्थितिज ऊर्जा का काम होता है कि स्थितिज ऊर्जा फिर से वो गतिज ऊर्जा में बदली होती है, यानी कि स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा आपस में अदली बदली होते रहते हैं और उसके बाद हम लोग को देखने मिलता है कि हाँ तेज़ी से आ रहे धीरे आ रहे, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि बर्नौली जो थ्योरम हम लोग ने पढ़ा है, यानी कि बर्नौली थ्योरम, उसका काम कहाँ कहाँ प्रैक्टिकल कहाँ कहाँ काम होता है, ठीक है। तो बर्नौली के अगर देखा जाए तो काफ़ी हम लोग की जो प्रॉब्लम वगैरह है उसको सॉल्व करने में बर्नौली का बहुत बड़ा योगदान है। डाइ-, डायनियन शायद करके बर्नौली इनका नाम है भाई साहब का, इन्होंने मतलब जो इक्वेशन दिया उसका हम लोग को बहुत यूज़ होता है, ठीक। जैसे कि पीटेड ट्यूब हो गया, या वेंचुरी मीटर है, ओरिफाइस मीटर है, फ्लो नोज़ल है, प्रेंडल ट्यूब है, या फिर हम लोग देखते हैं कि जो एरोप्लेन वगैरह उड़ती है तो एरोप्लेन का जो पंख होता है उसको पंख बनाने में भी बर्नौली का ही बहुत बड़ा योगदान है, तो बर्नौली का इसमें योगदान है। और हम लोग अगर हम लोग देखें कि जो अब नाई वाई की दुकान पे जाते हैं तो एक स्प्रे रहता है, उसको ऐसे ऐसे मतलब मारते हैं तो बा मतलब स्प्रे जो गोल गोल ऐसे बॉल टाइप का होता है, पीछे से दबाओ तो पानी निकलता है ना, तो उसमें भी बर्नौली का योगदान है, उसी वजह से वो नीचे आता है। और बाकी हम लोग क्रिकेट वगैरह में देखते हैं, ठीक है, अगर बॉल जब हम लोग फेंकते हैं तो किस तरह इस हवा में ही स्विंग करना है, तो ये सब में भी अब बर्नौली का अगर देखा जाए तो बहुत सारी जगह इस्तेमाल होता है इसी तरह, ठीक है। तो ये सब हो गए प्रैक्टिकल एप्लीकेशन बर्नौली थ्योरम के, ठीक। यानी कि हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो कोई आम चीज़ नहीं ना, बहुत चीज़ हम लोग उस चीज़ को पढ़ के कर सकते हैं, इसीलिए अच्छे से पढ़ा करो। अब हम लोग बात कर लेते हैं वेंचुरी मीटर की। वेंचुरी मीटर क्या होता है कि ये डिस्चार्ज को मेजरमेंट करने का काम करता है कि कितना मतलब रेट ऑफ फ्लो, कितने फ्लो से बाहर निकल रहा है या डिस्चार्ज कितना हो रहा है, ठीक है। तो नाम ही से पता चलेगा हम लोग को मेजरमेंट ऑफ डिस्चार्ज, ठीक है, यानी डिस्चार्ज का मेजरमेंट किसके ज़रिए, वेंचुरी मीटर के ज़रिए, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं होता क्या है इसमें, ठीक। तो इसमें हम लोग देखेंगे तीन पार्ट होते हैं इसके। फोटो अगर आप लोग खोलो तो उसमें दिखेगा तीन पार्ट। एक में क्या लिखा है कि कन्वर्जेंट कॉनिकल पाइप, एक में लिखा है क्या थ्रोटल, और एक में क्या थ्रोट लिखा है, और एक में क्या लिखा है डाइवर्जेंट कॉनिकल पाइप, ठीक। कन्वर्जेंट यानी कि सुकड़ना और डाइवर्जेंट यानी कि फैलना होता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कन्वर्जेंट क्या होता है। कन्वर्जेंट कॉनिकल पाइप के बारे में थोड़ा सा कि हाँ, जो भी मैंने बताया कि अगर डायामीटर मान लो रिड्यूस हो रहा है, ठीक है, कहाँ पे थ्रोट की तरफ आते आते अगर रिड्यूस हो रहा है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा तुम्हारा कन्वर्जेंट कॉनिकल पाइप। अब थ्रोट क्या होता है, थ्रोट अगर हम लोग देखेंगे बीच में लिखा है लगा है वो भी पैरेलल पाइप है, यानी कि जो डायामीटर है उसका सेम है और छोटा हम लोग को दिख रहा है तो छोटा होता है। और जो कन्वर्जेंट कॉनिकल पाइप होता है वो मेन पाइप से समझ लो ज्वाइंट होता है, तो वहाँ से मेन पाइप से कन्वर्जेंट में आया, उसके बाद कन्वर्जेंट में धीरे धीरे उसका जो डायामीटर है कम होता गया, उसके बाद फिर पानी आया कि इसमें थ्रोट में, थ्रोट में हम लोग को एक स्पीड में जाता हुआ दिखाई पड़ रहा है, जिसमें हम लोग देखेंगे कि दो पीजोमीटर ट्यूब लगी है, ठीक है। अब ये पीजोमीटर ट्यूब क्या होती है, मैंने बताया था पहले ही। पीजोमीटर क्या होता है कि एक पाइप के अंदर लगा हो और एक पाइप दूसरा मुंह जो है खुला हो, और ये गेज प्रेशर को मापने का काम करता है, यानी कि वो ऐसा प्रेशर जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा हो, ठीक। अब हम लोग आगे देखते हैं डाइवर्जेंट क्या होता है कॉनिकल पाइप, जो कि फैलता हो यानी कि उसका डायामीटर धीरे धीरे बढ़ रहा हो, ठीक है। अब हम लोग इसको कैसे डेरिवेशन देखेंगे, तो डेरिवेशन का दोनों पे दो फोटो भेजा हूँ, ठीक है। उसको अगर ओपन करके देखेंगे तो पहले वाले में लिखा है क्या फॉर्मूला लिखा है, ठीक है। यहाँ पे मैं बता दूँ पहले ही कि जो हाइट होती है वो सेम हम लोग लेते हैं, यानी कि सारी जगह हाइट सेम होती है। तो जो बर्नौली वाली इक्वेशन अगर नीचे देखोगे, सबसे पहली लाइन क्या लिखी है, P one upon rho g plus V one square upon two g is equal to P two upon rho g plus V two square upon two g. तो यहाँ पे साथ में हम लोग देखते थे कि जेड वन यानी कि एच वन और एच टू भी जुड़ा रहता था, लेकिन एच वन एच टू क्यों नहीं है, क्योंकि हाइट बराबर करके कैंसिल कर दिया गया है डायरेक्ट, ठीक है। अब हम लोग इसकी बात करें, यहाँ पे जो वी लिखा है कैपिटल वी, उसको वॉल्यूम मत समझना है, ये यहाँ पे वेलोसिटी की बात कर रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का। उसके बाद हम लोग ने क्या किया कि P one upon rho g minus P two upon rho g कर लिया एक तरफ, उसके बाद दूसरी तरफ क्या कर लिया, V two square upon two g minus V one square upon two g, ठीक। उसके बाद अगली लाइन देखेंगे जहाँ पे बट लिखा है, but P one upon rho g is minus P two upon rho g is equal to H. अब ये कहाँ से आया, तो याद दिला दो खाली इतना हम लोग ने इतना याद दिला दूँ कि पी यानी प्रेशर इज इक्वल टू क्या मैंने बताया था, रो जी एच, तो बस वहीं से आ गया ये चीज़, ठीक है। चेंज इन प्रेशर बराबर रो जी एच, ठीक। तो वहाँ से हम लोग ने यहाँ पे एच कर लिया। अब आगे हम लोग देखेंगे तो जो ये P one upon rho g minus P two upon rho g जहाँ लिखा है वहाँ पे हम लोग ने एच की वैल्यू वहाँ पे रख देंगे, ठीक। तो अगले पेज में देखेंगे वहाँ पे एच आ गया है, ठीक। अब हम लोग आगे चलते हैं, तो आगे हम लोग देखेंगे कि क्या कि डिस्चार्ज हम लोग जानते हैं कॉन्टिन्यूटी इक्वेशन से जो डिस्चार्ज होता है वो कितना होता है, ए वन और वी वन, यहाँ पे वी वन वही वेलोसिटी है, ठीक है, इज इक्वल टू क्या होता है ए टू वी टू। ये क्या होता है डिस्चार्ज, यानी कि कितनी मात्रा निकली, ठीक है, जो कि हम लोग पहले बता बात कर चुके हैं, ठीक। अब हम लोग देखेंगे कि बस खाली जो वी वन यानी वेलोसिटी है उसकी वैल्यू की जगह पे क्या रख दिया है क्यू अपॉन ए वन, और वी टू की जगह पे क्या रखा है क्यू अपॉन ए टू। ये तो आराम से समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद वी वन और वी टू के जगह पे यही वैल्यू जो आई है क्यू अपॉन ए वन और क्यू अपॉन ए टू की वैल्यू रख दिया गया। उसके बाद इसको बस नॉर्मली सॉल्व कर लिए। फिर उसके बाद हम लोग डायरेक्ट क्यू की वैल्यू निकाल लेंगे, तो हम लोग को क्या फॉर्मूला मिलेगा, Q is equal to A one A two upon under root ए वन का स्क्वायर माइनस ए टू का square into under root two G H यही हम लोग का फॉर्मूला हो गया है, ठीक है। इसका अगर हम लोग न्यूमेरिकल वगैरह लगाएंगे तो एकदम अच्छे से आ जाना चाहिए, और मेरे ख्याल से इसका न्यूमेरिकल वगैरह भी बहुत आता होगा इस चैप्टर से न्यूमेरिकल, क्योंकि डेरिवेशन ज़्यादा है तो न्यूमेरिकल्स ज़्यादा आने के चांस है, ठीक।
अब हम अगर ओरिफाइस मीटर की बात करते हैं, ठीक है, तो ओरिफाइस मीटर भी कुछ नहीं होता है, जैसे वेंचुरी मीटर का काम होता है वैसे ही ओरिफाइस मीटर भी मतलब डिस्चार्ज को ही मेजरमेंट करने का काम करता है। बस यूँ समझ लो कि जो वेंचुरी मीटर होता है वो ज़्यादा जगह घेरता था और वो थोड़ा महंगा भी मिलता था, तो जो ओरिफाइस उसके जगह पे ओरिफाइस मीटर का यूज़ कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि वो थोड़ा कम जगह भी घेरता है और उसमें मतलब सस्ता भी होता है काफ़ी वेंचुरी मीटर से, ठीक है, क्योंकि काम मेन काम है डिस्चार्ज को हम लोग को मापना है। तो इसमें ओरिफाइस, ओरिफाइस मतलब नाम किस चीज़ को कहते हैं, यानी कि ओरिफाइस अगर किसी भी प्लेट में मान लो अगर छेद है, ठीक है, तो छेद को हम लोग ओरिफाइस का है, यानी कि ऐसी प्लेट जिसमें छेद हो उसी को कहते हैं ओरिफाइस प्लेट, यानी कि ओरिफाइसर प्लेट करके नाम लिखा है यहाँ पे, ठीक है, देख सकते हो। तो जो प्लेट लगी है उसी को ओरिफाइस, ओरिफाइस प्लेट, अरे ओरिफाइसर प्लेट कहते हैं, और जो छेद है उसी को ओरिफाइसर कहते हैं, ठीक है, या ओरिफाइस कह लो, ठीक। अब यहाँ पे क्या होता है काम कि यहाँ पे हम लोग ने एक वो लगाया है, क्या नीचे मेजरमेंट करने के लिए मैनोमीटर लगाया। मैनोमीटर का मैंने पहले ही बता चुका मैनोमीटर वगैरह क्या होता है, ठीक है, हम लोग पढ़ चुके हैं उसको, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे एक अगर हम लोग प्लेट से लेफ्ट हैंड साइड की दूरी देखेंगे तो डी वन लिए है, और राइट हैंड साइड की दूरी देखेंगे तो डी टू हम लोग ने लिया है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग ने जो बाकी चीज़ हम लोग को मिलता है डिफरेंस वगैरह या प्रेशर किधर पे कितना है, तो वो सब चीज़ मतलब इसका यूज़ करके हम लोग ने प्रेशर वगैरह मेजरमेंट करने के मेन काम आता है। तो हम लोग ने यहाँ से प्रेशर को माप लिया, यहाँ इस साइड और इस साइड के। फिर उसके बाद वही काम रहेगा जैसे हम लोग ने यहाँ पे पढ़ा था वेंचुरी मीटर में, पूरी डेरिवेशन लगभग वैसे ही रहती है, उसमें कुछ अलग नहीं ना। फिर लास्ट में हम लोग बस वही फार्मूला कुल मिला के वही सब रहता है, ठीक है। तो यहाँ कोई चीज़ अलग नहीं करना। वेंचुरीमीटर में जैसे हम लोग ने देखा था, बस खाली यूँ समझ लो कि डेफिनेशन अगर कहेगा तो हम लोग को बस खाली डेफिनेशन बदल देनी है, बाकी चीज़ जो है फार्मूला लास्ट में हम लोग को वही लिखना है, ठीक। यहाँ पे मैं एक और फ़ोटो अभी भेज दूंगा, सारी मतलब पेज की जब फ़ोटो भेजूंगा तो उसी में एक बार खोल के सिर्फ लास्ट वाला फार्मूला अगर देखोगे तो तुम्हें समझ में आ जाएगा कि यहाँ चीज़ वही लिखी है। लेकिन इसमें बस खाली D two upon D one की पावर फोर करके इसे नीचे लिखा रहेगा, तो उसमें भी कंफ्यूज मत होना। सिर्फ बस खाली एरिया को कॉमन करके बाहर ले ले, फिर उसके बाद एरिया को यानी कि पाई आर स्क्वायर को हम लोग लिखते हैं, यानी कि pi D square by four करके पाई और फोर को ऊपर नीचे कट करके मतलब बस खाली वही फार्मूला बना देते तो बनता है क्या, हम लोग का फार्मूला लास्ट में बनता है Q is equal to C A two, यानी कि सी कोई कांस्टेंट ले लिए, ठीक है, यहाँ पे सी ए टू, फिर उसके बाद under root two G H upon one minus D two upon D one की पावर फोर, यही फार्मूला बनता है। अपनी बुक में भी चेक करोगे तो एक बार में समझ में आ जाना चाहिए, ठीक।
अब हम लोग बात कर लेते हैं पीटोट ट्यूब का। पीटोट ट्यूब क्या होती है? ठीक है तो पीटोट ट्यूब के ट्यूब क्या होती है? ये एक ऐसी ट्यूब होती है जो कि एल शेप की होती है, जैसे कि फ़ोटो में दिख रहा होगा, और जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है। ठीक है 90 डिग्री पे मुड़ी हुई एक एल शेप की ट्यूब को ही पीटोट ट्यूब कहते हैं, जो कि दोनों तरफ़ जिसके ऊपर अगर हम लोग देखें, दोनों सिरा खुला होता है। ठीक, अब ये काम क्या आती है? ये भी मेन काम इसका वही है डिस्चार्ज को मेज़रमेंट करने का, ठीक है, कितना मात्रा निकल रही है, ठीक, समय के रिस्पेक्ट में तो अब हम लोग इसको देखते हैं, ठीक तो इसका इस्तेमाल अगर हम लोग नॉर्मली देखें तो कहाँ पे हो सकता है कि मान लो कोई सबमरीन है, पानी के अंदर जा रही है, ठीक है, जो सबमरीन पानी के अंदर जा रही है, इसी के ऊपर एक मान लो ऐसे ट्यूब लगा दी, पीटो ट्यूब हम लोग ने वहाँ पे ज्वाइन कर दिया। अब हम लोग को देखना है कि सबमरीन की क्या वेलोसिटी है, या मान लो पानी किसी वेग से अंदर पानी चल रहा है बहुत तेज़ी से, ठीक है, समुद्र के अंदर, या हम लोग मान लो यूँ कह लो कि सबमरीन मान लो पानी के अंदर जा रही है, तो वही उतनी स्पीड से ही पानी, जितनी स्पीड से सबमरीन आगे बढ़ेगी उतनी स्पीड से पानी अंदर जाएगा, और जितनी स्पीड से पानी अंदर जाएगा उतनी स्पीड से पानी ऊपर हम लोग को पाइप के ऊपर चढ़ेगा, ठीक है। यानी कि हम लोग यूँ कह सकते हैं कि जितनी वेलोसिटी हम लोग अंदर करेंगे उतनी उतनी ऊंचाई बढ़ेगी उसकी। जो स्मॉल एच है, यानी कि समुद्र के बाहर जो पाइप अगर निकली है ट्यूब, तो जो एच है वो उतना ही ज़्यादा ऊपर शो होगा। कुल मिलाकर हम लोग यहाँ पे जो मेन काम इसका है कि अगर पानी कोई स्पीड से बह रहा है तो उसको हम लोग का डिस्चार्ज यानी कि कितना वो उसकी फ्लो की वेलोसिटी है, कितने डिस्चार्ज से निकल रहा है, उसको मापने के लिए हम लोग मतलब इसका यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मेन काम अगर हम लोग सिंपल सा देखें तो यहाँ पे जो एच लिखा है स्मॉल एच, वही हाइट कब बढ़ेगी, जब नीचे वेलोसिटी बढ़ेगी, कब घटेगी, जब नीचे वेलोसिटी घटेगी, ठीक है। तो यही ये हो गया। और जो कैपिटल एच है वो तो अगर हाइट हम लोग ने पाइप वो पाइप को अंदर एक जगह रोक दिए तो वो हाइट तो चेंज होने वाली है नहीं, ठीक है। तो अब हम लोग बात करते हैं कि मान लो कोई एक सिरा ए पे बात कर लेते हैं, उसके बाद टोटल हेड बी पे बात कर लेंगे, ठीक है। जो टोटल हेड ए पॉइंट पर है, ठीक, तो वो कितना है, H plus V square upon two G. फिर इसके बाद जो सेकंड पे है वो हो जाएगा तुम्हारा एच प्लस एच, यानी कि टोटल हेड की अगर हम लोग बात करें, हेड हम लोग का टोटल हेड अब मैंने पहले बता दी क्या होता है, तीन तरह के हेड हम लोग ने देखा, प्रेशर हेड, काइनेटिक हेड और पोटेंशियल हेड, ठीक है। स्थितिक शीर्ष, गतीय शीर्ष और दाब शीर्ष, ठीक है। तो यही चीज़ हम लोग ने लिखा। यहाँ पे जो बर्नौली के थियरम्स है, यही चीज़ फार्मूला आया। अभी मैं एक फ़ोटो भेजने वाला हूँ, उसको देखना, ठीक है। तो वो फार्मूला हो गया। उसके बाद हम लोग ने बर्नौली थियरम लगा दिए, दोनों साइड को बराबर कर दिया। उसके बाद कैपिटल एच से कैपिटल एच को कैंसिल कर देते हैं इसमें, ठीक है। तो अभी भेज रहा हूँ उसको, फ़ोटो पहले देखना उसके बाद इसको देखना, ठीक है। एच एच कैंसिल हो गया, उसके बाद हम लोग को फार्मूला मिल जाएगा V square is equal to two G H. उसके बाद we square को हम लोग ने अंडर रूट लगा दिया दोनों तरफ, तो V is equal to under root two G H हो गया। और साथ में यहाँ पे एक कोफिशिएंट आता है, ठीक है, तो वो भी इसी का कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज मेरे ख्याल से होता है, ठीक है, जिसकी वैल्यू जो होती है वो वन से कम होती है। तो ये हो गया पीटोट ट्यूब का।
अब हम लोग लास्ट टॉपिक के इस चैप्टर की बात कर लेते हैं, लिमिटेशन क्या क्या बर्नौली थ्योरम की लिमिटेशन है, ठीक है। तो अगर हम लोग इसी पहले पॉइंट की बात करें तो हो जाएगा कि ये इनकम्प्रेसिबल लिक्विड के लिए है, ठीक है, केवल इनकम्प्रेसिबल जो लिक्विड जो कंप्रेस ना हो उसी लिक्विड के लिए, उसी द्रव के लिए ये फार्मूला बर्नौली थ्योरम अप्लाई होगी उसी पे, ठीक। दूसरा, इसी वजह से जो उसका मतलब द्रव के जो होता है डेंसिटी घनत्व वो कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक, कांस्टेंट रहना चाहिए। अगला पॉइंट कि जो टेम्परेचर होता है लिक्विड का वो कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। और लेकिन हम लोग अगर उसकी बात करें टर्बुलेंट फ्लो की, तो उसमें क्या होता है कि जो बहुत तेज़ी से फ्लो करता है, ठीक है, मतलब टर्बुलेंट यानी कि एक सिंपल फ्लो नहीं होता नॉर्मल, ये टर्बुलेंट बहुत तेज़ फ्लो होता है, ठीक है। तो इसमें जब तेज़ फ्लो होगा तो कुछ हीट भी जनरेट होगी, तो उसमें अंदर चेंज मतलब हीट यानी कि टेम्परेचर का कुछ बदलाव वगैरह भी होता है, तो उसको देखना पड़ता है, ठीक है। अभी मैं बोल रहा हूँ कि टर्बुलेंट और लेमिनार फ्लो के बारे में एक एक पॉइंट हम लोग अगर डेफिनेशन आती है तो उसमें ये भी लिख सकते हैं कि अगर मान लो रिनॉल्ड नंबर एक फार्मूला होता है, रिनॉल्ड नंबर एक होता है, ठीक, अगर रिनॉल्ड नंबर 2000 से कम है तो वो जो फ्लो होगा वो लेमिनार फ्लो होगा, यानी कि स्तरीय प्रवाह होगा, ठीक। और अगर रिनॉल्ड नंबर जो है 4000 से ज़्यादा होता है, ठीक, तो उसको कहते हैं विक्षुब्ध यानी कि टर्बुलेंट फ्लो, ठीक है। तो ये हो गया। और अगर मान लो 2000 से लेकर 4000 के बीच में रहता है तो उसका कोई फिक्स नहीं ना, ठीक है, तो वो अनिश्चित रहता है, ठीक। अब हम लोग आते हैं लिमिट में अगले पॉइंट में बर्नौली थियरम की, ठीक है, बर्नौली थियरम की सीमाएँ पे। तो जो भी वेग होता है किसी भी पार्टिकल का किसी भी क्षेत्रफल पर वो सेम होना चाहिए, ठीक। पानी का कोई भी वेग है किसी भी पॉइंट पे किसी भी क्षेत्रफल पर वो सेम होना चाहिए, ठीक। अगले पॉइंट की हम लोग बात करें तो इसमें केवल हम लोग है ना ग्रेविटी और फोर्स को ही कंसीडर करते हैं, यानी कि ग्रेविटी और फोर्स और प्रेशर फोर्स को ही केवल कंसीडर करते हैं, मतलब कि गुरुत्वाकर्षण बल और दाब बल को ही केवल हम लोग इसमें लेते हैं, ठीक। आगे हम लोग बात करें क्या लिमिटेशन है, तो जो फ्लो होता है वो स्ट्रीम लाइन होना चाहिए, ठीक है। फ्लो जो होता है वो स्ट्रीम लाइन फ्लो होना चाहिए। और अगर हम लोग आगे बात करें तो ये स्ट्रीम लाइन को अगर हिंदी में बात करूँ तो धारा रेखा होना चाहिए, ठीक है।
ठीक, अब अगर हम लोग आगे बात करें तो जो फ्लो होता है लिक्विड का, वो क्या स्टेडी और कॉन्टीन्यूस होना चाहिए। स्टेडी फ्लो का मैंने अभी बताया था कि यहाँ किसी भी बिंदु पे उसकी जो सारी प्रॉपर्टी होती है वो सेम ही होनी चाहिए, चेंज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। जो सारी प्रॉपर्टी किसी बिंदु पे है, अगर पानी बह रहा है तो उस बिंदु पर सारी जो प्रॉपर्टी है लिक्विड की वो सेम होनी चाहिए, चेंज ना हो। अगली अगर हम लोग केस की बात करें, ठीक है, तो क्या होना चाहिए कि नॉन विस्कस होना चाहिए लिक्विड, यानी कि उसके अंदर कोई भी फ्रिक्शन लॉस नहीं होना चाहिए, ठीक, फ्रिक्शन हानि नहीं होना चाहिए। फ्रिक्शन को यहाँ पे हम लोग फ्रिक्शन वर्ड यूज़ ना करके हम लोग विस्कस यूज़ करते हैं, क्योंकि हम लोग फ्लूइड में यानी कि लिक्विड।